जय माता दी। वैदिक ज्योतिष अनुसार सप्ताह के हर बार पर किसी न किसी ग्रह और भगवान का आधिपत्य होता है। यहाँ हम बात करने जा रहे हैं गुरुवार के बारे में। यह दिन गुरु ग्रह और भगवान विष्णु को समर्पित होता है। साथ ही इस दिन गुरु ग्रह और विष्णु भगवान की पूजा अर्चना और व्रत रखा जाता है। लेकिन आपको पता है कि ज्योतिष शास्त्र में गुरुवार के दिन कुछ काम करने की मनाही होती है। वहीं अगर आप गुरुवार को ये काम करते हैं तो इससे माँ लक्ष्मी और बृहस्पति ग्रह नाराज़ हो सकते हैं और जीवन में दरिद्रता आ सकती है। आइए जानते हैं गुरुवार के दिन कौन से कार्य वर्जित हैं। नंबर वन, बाल धोने से बचना चाहिए। गुरुवार के दिन खासकर स्त्रियों को बाल नहीं धोने चाहिए। ऐसा करने से गुरु ग्रह का अशुभ प्रभाव बढ़ सकता है। साथ ही साथ इस दिन कपड़े भी नहीं धोने चाहिए क्योंकि इस दिन साबुन का प्रयोग वर्जित बताया गया है। इसी दिन नाखून भी नहीं काटने चाहिए। गुरुवार के दिन लोगों को बाल नहीं कटवाने चाहिए। साथ ही इस दिन सिर और दाढ़ी आदि के बाल कटवाना निषेध माना गया है। नंबर टू, पैसे का लेन देन से बचना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार गुरुवार के दिन पैसों के लेन देन से बचना चाहिए। वहीं अगर आप ऐसा करते हैं तो गुरु ग्रह कुंडली में कमज़ोर होता है। साथ ही जीवन में सुख समृद्धि चली जाती है। वहीं धन संबंधी परेशानियों का सामना करना आपको पड़ सकता है, इसलिए विशेष परिस्थितियों में ही धन का लेन देन करें। नंबर थ्री, केले का सेवन नहीं करना चाहिए। गुरुवार के दिन केले का सेवन नहीं करना चाहिए। शास्त्रों में केले का सेवन निषेध बताया गया है। वहीं अगर आप गुरुवार के दिन अगर आप बृहस्पति ग्रह और भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करते हैं तो आपको केला खाने से बचना चाहिए, लेकिन इस दिन केले के पेड़ की पूजा कर सकते हैं। नंबर फोर, गुरु और पिता का अपमान। गुरु बृहस्पति गुरु और पिता के कारक होते हैं, इसलिए गुरुवार के दिन पिता, गुरु और संत का अपमान नहीं करना चाहिए। वहीं अगर आप इन लोगों का अपमान करते हैं तो गुरु बृहस्पति नाराज हो सकते हैं। साथ ही आपको जीवन में परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। नंबर फाइव, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार गुरुवार के दिन कभी भी कबाड़ नहीं बेचना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि आज के दिन कबाड़ बेचने से घर में सुख समृद्धि का नाश होता है। गुरु के दुष्प्रभाव से परिवार के सदस्यों की सेहत खराब होती है और बच्चों की पढ़ाई पर भी बुरा प्रभाव पड़ता है। नंबर सिक्स, अगर किसी की कुंडली में गुरु दोष हो तो उसे गुरुवार के दिन सूर्योदय से पहले उठकर स्नान करना चाहिए। इसके बाद विधि पूर्वक भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ और आरती करने से गुरु दोष दूर होता है। साथ ही बड़े से बड़े संकट भी दूर हो जाते हैं। नंबर सेवन, हिंदू धर्म में चावल का विशेष महत्व माना गया है। कोई भी मांगलिक कार्य हो या पूजा, सभी में चावल का इस्तेमाल किया जाता है। चावल का उपयोग टीका लगाने, पूजा में चढ़ाने के अलावा बहुत ही शुभ कार्यों में किया जाता है। लेकिन गुरुवार का एक ऐसा दिन होता है जिस दिन चावल खाना वर्जित माना गया है। नंबर एट, धार्मिक मान्यता है कि गुरुवार के दिन पीला भोजन करना शुभ माना जाता है। ऐसा करने से विष्णु जी प्रसन्न होते हैं। कहा जाता है कि इस दिन चावल या चावल से बनी खिचड़ी का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से धन की हानि होती है और कंगाली आती है।
इसके साथ ही साथ इस दिन जहां चावल खाना मना होता है, वहीं गुरुवार के दिन चावल का दान करने से पुण्य की प्राप्ति होती है। नंबर नाइन, गुरुवार को रात के समय कभी भी चाबियों के छल्ले को नहीं घुमाना चाहिए, इससे भी देवी लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है। नंबर टेन, गुरुवार को रात के समय कभी भी अपने बालों को खुला नहीं रखना चाहिए। नंबर इलेवन, इस दिन पोछा लगाने से बचे। गुरुवार के दिन झाड़ू पोछा और साफ सफाई करने से बचना चाहिए। गुरुवार के दिन खारे पानी का पोछा नहीं लगाना चाहिए। इसका कारण यह है कि गुरुवार भगवान विष्णु और भगवान बृहस्पति का दिन है, इसलिए इस दिन पोछा लगाने से बचना चाहिए। नंबर ट्वेल्व, गुरुवार के दिन भगवान विष्णु की पूजा में सरसों के तेल या तिल के तेल का उपयोग नहीं करना चाहिए। इस दिन केवल देसी घी के दीपक का ही इस्तेमाल करना चाहिए, इससे भगवान प्रसन्न होते हैं।
वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय माता दी।